जय हिंद दोस्तों। 29 मई 2022 शाम साढ़े पांच बजे तक सब सही चल रहा था, लेकिन शाम साढ़े पांच बजे अचानक एक खबर आती है कि Sidhu Moosewala की गोलियां मारकर हत्या कर दी गई है। इस हत्या के बाद पंजाब और पूरे देश में एक बहुत बड़ा सवाल उठा कि क्या वाकई में पंजाब में एक गन प्रॉब्लम है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गाइस कि पंजाब में गन कल्चर, वहां की पॉलिटिक्स और लॉ एंड ऑर्डर पर किस तरह से हावी हुआ और Sidhu Moosewala सिंगर का जो कत्ल 29 मई को हुआ, इसकी साजिश असल में 8 से 9 महीने पहले से तैयार की जा रही थी। इसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। तो गाइस, पंजाब में कास्ट बेस्ड वायलेंस में, गैंग वॉर्स में, बंदूक की नोक पर लूटपाट करनी हो या बंदूक की नोक पर ड्रग्स बेचने हो या फिर पॉलिटिकल राइवलरी में चुनाव के दौरान गन्स का इस्तेमाल करना हो या शादी ब्याह में हवा में गोलियां चलाना हो, ये सब आम बात है। अनफॉर्चुनेटली गन्स पंजाब की पॉलिटिक्स और वहां के कल्चर में एक बहुत बड़ा रोल निभा रही हैं आज की डेट में। डेटा की बात करें तो पंजाब में देश की 2% जनसंख्या रहती है, लेकिन पंजाब में 20% के करीब फायर आर्म्स रजिस्टर्ड है, यानी भारत की 5 में से एक प्राइवेट ओन्ड गन्स पंजाब में रजिस्टर्ड है। पंजाब में आम लोगों के पास पुलिस से 15 गुना ज्यादा हथियार और फायर आर्म्स है। जहां पंजाब पुलिस के पास लगभग 77,000 के करीब राइफल्स और, अ, गन्स हैं, वहीं पंजाब की आम जनता के पास 11 लाख के करीब रजिस्टर्ड फायर आर्म्स हैं। और चौंकाने वाली बात यह है कि ये सारे फायर आर्म्स मात्र 4 लाख रजिस्टर्ड फायर लाइसेंसेस पर लिए गए हैं। एक एक लाइसेंस पे दो दो तीन तीन गन्स ये लोग ले रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि इन सब की शुरुआत पंजाब में हुई क्यों, आखिर पंजाब ही क्यों? ये बात जानने के लिए हमें रिवाइंड होके जाना पड़ेगा साल 1980 में। साल 1980 में पंजाब देश का एक सबसे वायलेंट राज्य बन चुका था। यहाँ पे मिलिटेंट्स की भरमार थी और इन मिलिटेंट्स ने अपनी खिलाफत करने वाले सरकारी नौकर, पॉलिटिशियंस, यहाँ तक कि आम लोगों को डराना, धमकाना और उनको मारना तक शुरू कर दिया। उसके बाद साल 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद 1985 की इलेक्शन में कांग्रेस पंजाब में इलेक्शन हार गई। जीता कौन? अकाली दल, जिसको लीड कर रहे थे सुरजीत सिंह बरनाला। लेकिन अकाली दल की इलेक्शंस में जीत के बाद भी पंजाब का एक बहुत बड़ा तबका था जो ये मानता था कि अकाली दल अभी भी कांग्रेस से मिला हुआ है, पर्दे के पीछे ये लोग मिलकर काम कर रहे हैं। तो अकाली दल के लीडर्स और सीनियर पॉलिटिशियंस की ये जिम्मेदारी बनी कि भाई जनता को ये एहसास दिलाएं कि हम कांग्रेस के साथ नहीं मिले हुए, हम अपनी खुद की सरकार चला रहे हैं और हम पंजाब के यूथ के साथ हैं, कांग्रेस के साथ नहीं। तो ये साबित करने के लिए अकाली दल के लीडर्स ने इलेक्शन से जस्ट पहले ये ऐलान कर दिया कि साल 1980 से 85 के बीच में जितने भी मिलिटेंट्स और जितने भी प्रोटेस्टर्स को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, उन लोगों में जिसके खिलाफ ज्यादा सीरियस चार्जेस नहीं है या फिर जिसके खिलाफ ज्यादा एविडेंसेस नहीं है, उनको जेल से रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे डर ये था कि इनोसेंट और मासूम लोगों के साथ साथ कुछ एक्सट्रीमिस्ट और मिलिटेंट्स ना रिहा हो जाए, और ये डर सच भी हुआ। इसमें कुछ पॉलिटिकल पार्टियों के कैदी तो बाहर आए ही, साथ में कुछ उग्रवादी और एक्सट्रीमिस्ट भी बाहर आ गए। इससे पंजाब में वायलेंस की शुरुआत हुई और यहीं से गन कल्चर की नींव पंजाब में पड़ी।
इसका सबूत हमें मिलता है 1988 के बाद करीब 6-7 साल की रिपोर्ट्स पढ़ने पे, जब पंजाब में टेररिज्म पीक की वजह से करीब करीब 5000 के आसपास लोग मारे गए। ये जो हमने अभी 4 लाख लाइसेंसेज इशू करने की बात करी थी, उसमें से ज्यादातर लाइसेंस 1985 से 1995 के बीच में पंजाब की आम जनता को दिए गए। लेकिन एक समय के बाद ये सब विरोध कम हो गए और पंजाब के हथियार जो आम लोगों के पास थे वो उनकी सिक्योरिटी से ज्यादा वहां का स्टेटस सिंबल बन गए। और इसमें मेन काम किया पंजाब के गानों में। पंजाब में गन कल्चर जो हम वर्तमान में यूथ के दिमाग में देखते हैं, उसकी शुरुआत असल में साल 2001 में बब्बू मान के गाने कब्जा से हुई।
ਖੇਡਣਗੇ ਜੱਟ ਅੱਜ।
और इसका दूसरा एक बहुत बड़ा कारण यह भी रहा, साल 2010 में पंजाब सरकार ने पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन की कमांड में बहुत बड़ा बदलाव किया। दरअसल किसी भी एरिया में अगर किसी बंदे को गन लाइसेंस चाहिए तो उसको अपने एरिया के थाने के एसएचओ के सर्टिफिकेशन की बहुत जरूरत पड़ती है। यही सर्टिफिकेशन बाद में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाता है और उसको गन लाइसेंस मिलता है। साल 2010 से पहले तक पंजाब में पुलिस की मेन कमांड डिस्ट्रिक्ट्स के एसएसपीज के पास होती थी। इस समय तक एसएसपीज की जिम्मेदारी होती थी कि वो डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग एरियो के थानों में अपने हिसाब से एसएचओज अपॉइंट करे। तो इस सिस्टम में नेताओं का ज्यादा दखल नहीं होता था क्योंकि सारी जिम्मेदारी एसएसपीज की होती थी, नेताओं की नहीं। लेकिन साल 2010 में पंजाब सरकार ने इसमें बहुत बड़ा चेंज किया। यहाँ पे एसएसपी को हटाकर पुलिस की कमांड हल्का सिस्टम के तहत दे दी गई। इस सिस्टम में यह कहा गया कि रूलिंग पार्टी के इलेक्टेड एमएलएज अब थानों में एसएचओज को अपॉइंट करेंगे। अब यहाँ पे पुलिस महकमे में नेताओं और एमएलएज का दखल बहुत ज्यादा बढ़ गया और इस सिस्टम को डालने के पीछे दलील ये दी गई कि जो एमएलएज हैं उनको अपने एरिया का बहुत अच्छा पता होता है, अगर उनके हाथ में कंट्रोल रहेगा तो वो पुलिस के साथ मिलकर लॉ एंड ऑर्डर को डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत अच्छी तरह से कोऑर्डिनेट करके चला पाएंगे। लेकिन हुआ इसका उल्टा, सारे एसएचओज ज्यादातर एमएलएज के इशारों पर चलने लगे क्योंकि उन एसएचओज को लगवाया ही एमएलएज ने था। इसका मतलब अब एमएलएज और पार्टी लीडर्स को ये आजादी मिल गई कि वो अपने प्रमोटर्स और अपने कुछ खास लोगों को जब मर्जी गन लाइसेंस एसएचओज की मदद से दिलवा सकते थे। और ये इन नेताओं का अपने प्रमोटर्स का सपोर्ट हासिल करने का एक बहुत ही आसान तरीका बन गया। तीसरा और सबसे मेन कारण है पंजाबी गाने, जिन्होंने गन कल्चर को यूथ के दिमाग में अच्छी तरह डाला। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, इसकी शुरुआत 2001 में बब्बू मान के आए कब्जा गाने से हुई, लेकिन उसके बाद एक तरह से गन्स, अल्कोहल्स और नशा, ड्रग्स, ये सब प्रमोट करने में पंजाबी गानों का एक बहुत बड़ा हाथ माना जाता है। और कई मीडिया के लोग और कई एक्टिविस्ट ने ये मुद्दा कई बार उठाने की कोशिश करी, लेकिन इस मुद्दे पर ज्यादा जोर नहीं दिया गया। लेकिन अब ये मुद्दा बहुत जोर से उठ रहा है Sidhu Moosewala case murder के बाद। और पंजाबी गानों के साथ साथ फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट जो इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पर स्थित है, वो भी पंजाब में गन कल्चर का एक हब बन के उभरा है। यहाँ पे आपको गन की फैक्ट्रीज मिल जाएंगी, गन के आपको यहाँ पे बल्क में डीलर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे आप 1 से 1.5 लाख रुपए देके अच्छी मशीन गन्स खरीद सकते हैं ब्लैक में। यहाँ से गन्स और आर्म्स पूरे देश में सप्लाई भी होते हैं, यहाँ तक कि यहाँ पे गन्स के फेक लाइसेंस भी बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। और पंजाब के तीनों रीजन्स मालवा, दोआबा और माझा, इन तीनों में पंजाब के कई गैंग्स और कई गैंगस्टर्स ऑपरेट कर रहे हैं और इन गैंगस्टर्स का खौफ बिना गन्स के तो चल ही नहीं सकता। तो इसलिए पंजाब में इन गैंगस्टर्स और इनके गैंग के गुर्गों द्वारा गन्स खरीदना, पंजाब में पंजाबी गानों द्वारा गन्स को प्रमोट करना, और लोगों का इन गन्स को अपने एक स्टेटस सिंबल की तरह मानना, इन सब चीजों की वजह से पंजाब में गन कल्चर एक आम बात हो चुकी है। आपको पंजाब के हर दूसरे तीसरे घर में दीवार पे शान से गन टंगी हुई दिख जाएगी। अब बात करते हैं गाइज 29 मार्च की, यानी सिद्धू मूसेवाला के हत्या के दिन की। दरअसल पुलिस के बयान और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सिद्धू मूसेवाला के मर्डर की साजिश पिछले करीब 8 से 9 महीने से चल रही थी। ये सब शुरू हुआ 7 अगस्त 2021 को, जब विक्की मिदुखेड़ा नाम के अकाली दल के नेता की हत्या कर दी गई। इस हत्या में सिद्धू मूसेवाला के ड्राइवर का नाम सामने आया इत्तेफाक से दिल्ली में, जी हाँ पंजाब में नहीं दिल्ली में, जब दिल्ली पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफ्तार किया तब उनमें से एक आदमी ने यह खुलासा किया कि सिद्धू मूसेवाले का ड्राइवर शगुनप्रीत सिंह इस हत्याकांड में शामिल था और 7 अगस्त को विक्की मिदुखेड़ा की हत्या करने के बाद 10 अगस्त को शगुनप्रीत सिंह इंडिया छोड़कर ऑस्ट्रेलिया भाग गया। और विक्की मिदुखेड़ा के करीबियों को लगा कि शगुनप्रीत सिंह को भगाने में सिद्धू मूसेवाले का हाथ है, इसीलिए सिद्धू मूसेवाला के मर्डर की साजिश रची गई। अब 2021 साल का अंत होते होते पंजाब में चुनावी सरगर्मी जोरों पर थी। दूसरा, सिद्धू मूसेवाला को कांग्रेस की तरफ से चुनाव में टिकट भी मिल गया था, तो इसलिए उनकी सिक्योरिटी भी बढ़ गई थी। और तीसरा, सिक्योरिटी बढ़ाने का उनका एक और रीजन ये था कि दिल्ली पुलिस को यहाँ पे खबर मिल चुकी थी कि सिद्धू मूसेवाले पर यहाँ पे अटैक हो सकता है, इसीलिए सिद्धू मूसेवाला की टाइट सिक्योरिटी के चलते उन पर हमला करना इन लोगों के लिए काफी मुश्किल रहा। लेकिन 29 मई की शाम को ऐसा क्या हुआ कि सिद्धू मूसेवाला अपनी बुलेट प्रूफ फॉर्च्यूनर गाड़ी को छोड़कर और अपने दोनों गार्ड्स जो उनको सरकार ने दे रखे थे उनको छोड़कर बिना किसी सिक्योरिटी के बाहर निकले। चलो निकले, जो भी हुआ होगा पुलिस वो तफ्तीश करके बताएगी, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनके घर की रेकी ना की गई हो। इसकी इन्वेस्टिगेशन जब पुलिस करेगी तब हमें पता चल जाएगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि 29 तारीख को सिद्धू मूसेवाला करीब 4:30 बजे शाम को अपने घर से निकले, तो इन लोगों को कैसे पता चला कि सिद्धू मूसेवाला आज बिना किसी सिक्योरिटी और बिना अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी के बाहर निकले हैं? जरूर उनके घर की रेकी की जा रही होगी, उनके घर पर नजर रखी जा रही होगी। एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ये है जो कई न्यूज़ चैनल्स भी बता रहे हैं, और आप शम्स आलम खान जो क्राइम रिपोर्टर हैं उनका यूट्यूब पे जाके सिद्धू मूसेवाला का वीडियो देख सकते हैं जो अभी हाल ही में 2-3 दिन पहले, अ, उन्होंने यूट्यूब पे डाला है। उसमें ये बताया गया है कि कहीं ना कहीं उनके घर की रेकी की जा रही होगी और जो असली हत्यारे थे सिद्धू मूसेवाला के वो कहीं और आराम से बैठे होंगे। तो रेकी करने वाले ने उनको फोन करके ये बताया होगा कि भाई सिद्धू मूसेवाला आज बिना किसी सिक्योरिटी और बिना अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी के निकला है। तब अचानक वो लोग उठे और मौका देख के सिद्धू मूसेवाले का मर्डर कर दिया। अभी तक की जानकारी और तफ्तीश में तो यही सामने आया है। बाकी अब आगे पुलिस क्या जवाब देती है, पुलिस की तफ्तीश कहां तक पहुंचती है, कौन-कौन सी गैंग्स इसमें शामिल थी, ये सब बात की बात है। तो आखिरी में मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहूंगा कि क्या पंजाब को वाकई इतनी सारी गन्स की जरूरत है?
हमारा मीडिया और पंजाब की सरकार इन गन कल्चर को पंजाब में रोकने के लिए क्या कदम उठा रही है? क्योंकि ये सारी चीजें, पंजाब का गन कल्चर, ये सारी चीजें जितनी मैंने आपको इस वीडियो में बताई है, कहीं ना कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में Sidhu Moose Wala के मर्डर से जुड़ी हुई हैं, इसलिए इन पर बात करना बहुत जरूरी है। ये सेंसिटिव सवाल है, इनका जवाब जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि पंजाब हमारे देश के लिए बहुत बड़ा असेट है। यहाँ की भूमि बहुत फर्टाइल है। हरित क्रांति पंजाब में ही सबसे पहले आई थी और इतिहास गवाह है पंजाब ने हमें बहुत शूरवीर योद्धा दिए हैं। तो इन सवालों के जवाब तलाशने की बहुत सख्त जरूरत है, क्योंकि हमें पंजाब के यूथ को इस गन कल्चर से बाहर निकालना है किसी भी तरह से, ताकि पंजाब की तरक्की हो पाए और इस देश की भी तरक्की हो पाए। तो इस सेंसिटिव सवाल का जवाब हमें ढूंढना पड़ेगा कि पंजाब का यूथ आखिर आज किस रास्ते पे निकल पड़ा है, क्योंकि बहुत बुरा लगता है गाइस जब कोई इंसान इस तरह के वायलेंस का शिकार होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही गाइस, मिलते हैं अगले वीडियोस में। आपने मेरा पिछला वीडियो अगर देखा हो तो उसमें मैंने China की चालबाजियों का पर्दाफाश किया था, नहीं देखा तो जाके देख लो। अब अगले वीडियोस जो हमारे आने वाले हैं वर्ल्ड अफेयर्स और इंडियन अफेयर्स से रिलेटेड आने वाले हैं, उसमें अभी हम अमेरिका का पर्दाफाश करेंगे। अमेरिका, अमेरिका भी गाइस बहुत बड़ा लुटेरा है China की तरह, उसका पर्दाफाश भी तुम्हारा भाई करेगा। तो चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब कर लो, अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो भाई सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और जितना हो सकता है इस वीडियो को शेयर कर दो। और जाके वो China वाला वीडियो जरूर देखना गाइस, उसमें तुम्हारे भाई ने China की सारी पोल खोली है। और अपने भाई को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दो, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल आ रहा होगा इधर उधर यहीं आसपास, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है गाइस, सीधा जाके फॉलो कर। तुम्हारा भाई वहां पे अच्छी अच्छी रील्स डालता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, जय हिंद, वंदे मातरम।